Dear students, कल आपको 10 टॉपिक्स दिए गए थे 10 सब्जेक्ट से। उम्मीद है कि आप इन्हें कर रहे होंगे। एक्स्ट्रा टाइम भी इसमें दिया गया था। हमने आपको पहले ही कहा था कि संवाद थंबनेल के तहत हम आपसे बीच बीच में छोटे छोटे जो कंसल्टेशंस हैं वो हम लोग करेंगे ताकि आपको थोड़ा गाइडलाइन मिलता रहे। आज के इस संवाद थंबनेल के तहत हम आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन का थोड़ा सा गाइडलाइन दे देंगे, एकदम शॉर्ट में, आपको समझने में इन्हें आसानी होगी। खासकर इस बार इंडस वैली इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल का जो 30 क्वेश्चंस का टॉपिक आएगा, जो प्रैक्टिस सेट, वो टोटली बेस्ड होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन पे। तो इसे आप अच्छे से पढ़ें, लेकिन कैसे पढ़ें, कितना पढ़ें, कब पढ़ें, कहाँ से पढ़ें, ये एक समस्या हो जाती है। तो हम आपको थोड़ा सा गाइडलाइन दे रहे हैं कि आप इन्हें कैसे पढ़ें। इन्हें आप डिवाइड कर लें। किसी भी टॉपिक को पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप उसे सब डिवाइडेड करके कई सारे पॉइंट्स में बांट लें। अब जब पॉइंट्स बन जाएंगे तो उन टॉपिक्स को करना आसान हो जाएगा। यहां पर हमने इस इंडस वैली सिविलाइजेशन को 15 टॉपिक्स में बांट दिया है। अब कुछ भी इसमें नहीं बचेगा। ये 15 टॉपिक्स इस तरह से हैं। पहले आप इनका एक पूरा डिटेल्स देखें। 15 टॉपिक्स में से पहला टॉपिक देखिए। पहला टॉपिक हमने दिया है कि आपको करना चाहिए कि सबसे पहले तो समझना चाहिए कि सिंधु सभ्यता क्या है। ये अचानक से उठ खड़ी हो गई शहरी सभ्यता, ये कौन सी सभ्यता है? तो ये कांस्य युगीन सभ्यता है, प्रोटो हिस्टोरिक है, यानी कि इसके इतिहास को हमने अभी तक नहीं समझा है। इसकी लेखनी तो है, इसका स्क्रिप्ट है, लेकिन हमने इसे नहीं पढ़ा है, तो ये प्रोटो हिस्टोरिक है। प्री हिस्ट्री जिसके बारे में लेखनी रिटर्न नहीं है, कोई जानकारी नहीं है रिटर्न फॉर्म में। प्रोटो हिस्टोरिक जिसमें रिटर्न फॉर्म है लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सका है, और हिस्टोरिक यानी जिसका रिटर्न फॉर्म इतिहास उपलब्ध है। तो दरअसल सिंधु सभ्यता के बारे में सबसे पहली बात, ये कांस्य युगीन सभ्यता है यानी ब्रोंज एज सिविलाइजेशन है, प्रोटो हिस्टोरिक है यानी आधे ऐतिहासिक है। तो आप इसे सबसे पहले समझें कि यह सभ्यता क्या है। आइए दूसरा दूसरा जो पॉइंट है वो देखते हैं। दूसरा पॉइंट है विस्तार यानी कि एक्सपेंशन। सिंधु सभ्यता का भौगोलिक विस्तार कहां से कहां तक था, एक इंपॉर्टेंट बात आता है। कल ही हम हमने आपको बताया था कि इसकी चौहद्दी दरअसल हम लोग खींच लेते हैं रफली। उत्तर में मांडा जम्मू कश्मीर, दक्षिण में दायमाबाद महाराष्ट्र में, पूरब में या उत्तर प्रदेश के पास, यानी इस सभ्यता का पूरब है तो ये उत्तर प्रदेश हमारे देश का, लेकिन इस सभ्यता का सिविलाइजेशन का ईस्टर्न पार्ट है, जो सबसे ईस्टर्न पार्ट था वो आलमगीर, मेरठ के पास उत्तर प्रदेश में आलमगीर था। और इसके जस्ट अपोजिट जो पश्चिमी पार्ट है यानी वेस्टर्न जो पॉइंट है फारदेस्ट, वो है इसका आपको बलूचिस्तान में सूत का गेंडोर। ये एक रफ स्केच है, यानी इसकी चौहद्दी हो गई उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम। इसके बाद कंसंट्रेशन इसका मेनली तो था पंजाब और सिंध में और बलूचिस्तान के आसपास। तो आप इस तरह से उसके बाद धीरे धीरे एक्सपेंशन हुआ इसका पूरब में, उसके बाद गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, ऐसे बहुत सारे क्षेत्र इसके विस्तृत रूप में दिखाई देते हैं। तो इसका भौगोलिक स्वरूप आप, आप पढ़ लें कि ये कहां से कहां तक विस्तृत है। तीसरा पॉइंट, इसका डेटिंग, तिथि निर्धारण यानी डेटिंग इसकी क्या है, ये आपको समझना चाहिए। सिंधु सभ्यता कब थी, वास्तविक रूप में ये कब एक विकसित सभ्यता के रूप में विद्यमान थी। तो इसमें अलग-अलग ऐसे तो बत्तीस तैंतीस सौ बीसी से लेकर सत्रह सौ बीसी तक इसका एक्सपेंशन किया जाता है, लेकिन ये विकसित रूप में दरअसल तेईस सौ बीसी, ट्वेंटी थर्ड बीसी से लेकर सेवनटीन फिफ्टी, साढ़े सत्रह सौ, सत्रह सौ पचास बीसी के बीच लगभग पाँच सौ ईयर्स ये अपने विकसित रूप में विद्यमान रही। यानी सबसे जो अर्बनाइज्ड फेज था, डेवलप्ड फेज, वो इन्हीं तेईस सौ बीसी से लेकर साढ़े सत्रह सौ बीसी के बीच, जो दरअसल कार्बन डेटिंग की तिथि है। तो आपको दरअसल John Marshall, Gordon Childe, Fair Service, Mortimer Wheeler, DP Agarwal और कार्बन डेटिंग तिथि, इन पांच छह लोगों के आ, का जो कहा हुआ है, जो स्टेटमेंट है, उसके डेट्स को आपको सबने अलग-अलग बताया है। तो ये आपको ध्यान रखना है, मैचिंग में आ जाता है, यूपीएससी तक में आया है। तो तिथि निर्धारण दूसरा पॉइंट। नेक्स्ट आइए, ये है आपका उद्गम और विकास। चौथा पॉइंट जो है वो इसका दरअसल कहां से ओरिजिन हुआ और कहां विकास हुआ। तो ओरिजिन आपको समझना चाहिए कि सिंधु सभ्यता अचानक से शहरी सभ्यता हो गई। कोई भी सभ्यता अचानक से शहरी सभ्यता नहीं हो सकती जब तक उसके बैकग्राउंड में उसे सपोर्ट करने के लिए हम गाड़ियां चलाएंगे, हम उद्योग स्थापित कर लेंगे, हम बांसुरी बजाने लगेंगे, हम व्यापार करने लगेंगे। क्या इसके लिए बैकग्राउंड से खाना खिलाने के लिए तो कोई होना चाहिए? पेट भरा रहेगा तभी तो काम होगा। तो दरअसल ग्रामीण सभ्यता जो इसके आसपास थी उसी ने इसके विकास में योगदान दिया। तो आपको समझना है कि ये कौन लोग थे जिन्होंने प्रोपअप किया, एक तरह से सपोर्ट किया इस सभ्यता को, शहरी सभ्यता के विकास में। तो कहां से उद्भव हुआ और कैसे विकास हुआ? कुछ लोग मेसोपोटामिया कहते हैं, कुछ लोग ईरानी बलूचिस्तानी जो संस्कृतियां, ग्रामीण सभ्य सभ्य संस्कृतियां थीं उनको कहते हैं, कुछ लोग तो भारतीय, भारत में राजस्थान में अमलानंद घोष, सोथी संस्कृति बोलते हैं, वहां से विकसित हुई। तो ऐसे कई लोग हैं जो अलग-अलग रूप में बताते हैं कि सिंधु सभ्यता का विकास हुआ, तो इसे आपको समझना है। आइए नेक्स्ट पॉइंट। उसके बाद इसके मुख्य स्थल, जो पांचवा पॉइंट है, जो मेन बड़ा इंपॉर्टेंट, इनके जो पांच पांच नहीं पांचवा पॉइंट है, इसके जो कुछ मुख्य स्थल हैं, छह बड़े शहर हैं। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, कालीबंगा, लोथल, बनवाली, ये छह तो बड़े शहर हैं। उसके बाद धौलावीरा, रंगपुर, रोजदी, कोट दीजी, मांडा, आलमगीरपुर, ऐसे कई सारे जो साइट्स हैं उनके बारे में आपको डिटेल्स लेना है, बड़े इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट, उसके बाद आ जाता है नगर नियोजन, टाउन प्लानिंग, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आप मेंस लिखेंगे तो ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाएगा, टाउन प्लानिंग। सिंधु सभ्यता एक अर्बनाइज्ड सिविलाइजेशन थी, नगरीकरण था इसमें, पूरी तरह से शहरी सभ्यता थी। तो ये शहरी सभ्यता, इसके घर कैसे बने हुए थे, सड़कें किस तरह से एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, जिन्हें हम ग्रिड पैटर्न कहते हैं, यानी चेस बोर्ड पैटर्न, एक दूसरे को समकोण पर, पर काटती थी। नालियां किस तरह से बनी हुई थी, नालियों में पकी ईंटों का प्रयोग किया गया था। तो शहरीकरण, जल निकासी व्यवस्था, तो ये सब आपको समझना है नगरीकरण में। नेक्स्ट आइए, आर्थिक जीवन, इकोनॉमिक जो इसका लाइफ था वो आपको समझना चाहिए। आप जानते हैं कि सिंधु सभ्यता व्यापार करती थी, सिंधु सभ्यता में उद्योग थे, सिंधु सभ्यता में उत्पादन होता था। तो इसके आर्थिक जो ग्रामीण थी किस तरह का, यहाँ पर याद रखें कि कृषि पशुपालन के साथ उद्योग और व्यापार, ये सिंधु सभ्यता का इकोनॉमिक लाइफ था। तो इसे आपको समझना है किन किन चीज़ों का उत्पादन होता था। मुख्य खाद्य फसल गेहूं और जौ था। तीन प्रकार के, तीन जो टाइप के थे वो गेहूं की पैदावार होती थी, दो टाइप की जौ आते थे, दो क्वालिटी के। धान की भी भूसी मिली है, इसका मतलब है कि चावल की भी खेती होती थी। आपको पता करना चाहिए कि चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, धान की भूसी कहाँ से मिला है। तो ये सब आपको समझना है। मटर, तिलहन, ये सब बहुत सारे ऐसे उत्पादन थे जो उस समय होते थे। तो ये आपको समझना है। उद्योग, व्यापार कहाँ होता था, विदेश से व्यापार होता था और आंतरिक व्यापार, दोनों आपको समझना चाहिए। सिंधु सभ्यता का मध्य एशिया से, मिस्र से, मेटोपोटामिया, मेटोपोसामिया, मेसोपोटामिया से व्यापार होता था। साथ ही आंतरिक व्यापार होता था राजस्थान से, गुजरात से, कश्मीर से। तो आपको व्यापार को दो भागों में बांट लेना है और इसमें मीडिएटर कौन था ये समझना है। इस व्यापार में जो विदेशी व्यापार होता था इसमें अफगानिस्तान और ईरान, बलूचिस्तान, ये सब मीडिएटर्स थे, तो आपको इनको समझना है। नेक्स्ट टॉपिक, सामाजिक लाइफ, सोशल लाइफ क्या था, किस तरह से लोग रहते थे। आपको जानकर ताज्जुब लगेगा कि लोग, महिलाएं नेल पॉलिश लगाती थीं, लिपस्टिक लगाती थीं और कंघियां, विशेष तरह की कंघियां होती थी, बाल झाड़ते थे, चूड़ियां पहनती थी, पुरुष भी।
रंग बिरंगे हेयर स्टाइल्स के साथ जीवन जीते थे, सूती ऊनी किस तरह के कपड़े थे, तो ये सब आपको समझना है। इनका सामाजिक जीवन किस तरह का था। टॉप में शासक, उसके बाद कुलीन वर्ग, फिर मध्यम जो हम कहते हैं मीडियोकर क्लास और लोअर क्लास, चार पार्ट में बटा हुआ था। इस तरह से सामाजिक जीवन को आप पढ़ने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट, धार्मिक जीवन, सोशल रिलीजियस लाइफ। सिंधु सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? क्या मातृदेवी की पूजा करते थे या फिर वैदिक सभ्यता की तरह सूर्य का, बारिश का, ऐसे देवताओं को? तो रिलीजियस लाइफ आप समझने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आइए, भाषा और लिपि बहुत इंपॉर्टेंट। बराबर इससे प्रश्न बनते हैं कि लैंग्वेज ये लोग किस तरह का यूज करते थे और स्क्रिप्ट क्या था, यानी कि भावचित्रात्मक पिक्टोग्राफिक जो इनकी लिपि थी। और इंटरेस्टिंगली लिपि राइट टू लेफ्ट यानी पर्शियन उर्दू की तरह दाएँ से बाएँ चलती थी। हालाँकि काफ़ी कुछ ऐसी लिपियाँ मिली हैं जो दाएँ से चलकर बाएँ आती थी, फिर दाएँ फिर बाएँ, जिसे बौस्ट्रोफेडम लिपि कहते हैं। ये कालीबंगा से मिला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसे गोमुद्रिका लिपि भी कहते हैं हिंदी में। तो इस तरह से आप स्क्रिप्ट को पढ़ने का प्रयास करेंगे, पढ़ने का नहीं क्योंकि किसी ने अभी तक नहीं पढ़ा है, समझने का प्रयास करेंगे किस तरह के चित्र थे। सर्किल एक दूसरे को बांटते थे, इस तरह के चित्र मिले हैं। उसके बाद चतुर्भुजाकार भी मिला है, खड़ी है, एक लाइन है, उस तरह का। तो इसे आप समझने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट आइए, कला और संस्कृति, आर्ट एंड कल्चर। इसे आपको समझना है कि किस तरह का आर्ट एंड कल्चर था यहाँ पर, यानी किस किस तरह का की कलाकृतियां हमको देखने को मिलती हैं। डांस करती हुई जो कांसे की मूर्तियां मिली हैं, तो धातु की, मेटल की, पत्थर की, स्टोन की, उसके बाद टेराकोटा की, ऐसी बहुत सारी कलाकृतियां मिली हैं। कई बार क्वेश्चन में आ चुका है कि पकी मिट्टी के हल के साक्ष्य कहाँ से मिले। टेराकोटा कहते हैं मिट्टियों से बने, खासकर पकी मिट्टियों से बने जो खेल, जो खिलौने या फिर कोई दूसरे तरह का चित्र या फिर कोई आकृति, ये सब जो मिली है तो इसे हम लोग कहें। नेक्स्ट आइए, दूसरी सभ्यताओं के संपर्क, दूसरी सभ्यताओं से किसके साथ इन्होंने संपर्क किया। तो अभी हमने कहा कि मध्य एशिया यानी ईरान, उसके बाद आपको मिस्र, मेसोपोटामिया, ये था, था बीच में मीडिएटर्स थे। तो विदेश से किसके साथ कैसे संपर्क हुआ इसे आप समझेंगे। नेक्स्ट, पतन, डिक्लाइन हो गया, उसके बाद कैसे डिक्लाइन हुआ, इसमें इतिहासकारों के कथन को आपको समझना है। किसने कहा बाढ़, किसने कहा भौगोलिक स्थिति, किसने कहा पर्यावरण, किसने कहा अग्निकांड, किसने कहा वैदिक सभ्यता यानी आर्यों का आक्रमण। तो अलग-अलग इसमें लोगों का, व्हीलर का, मार्शल का, फेयर service का और भारतीय बहुत सारे इतिहासकार हैं, उनके कथन को आपको समझना है। मैचिंग आ जाता है, किसने कहा बाढ़, तो ऑरेल स्टाइन, उसका डेल्स, उसके बाद फेयर service, ये सब सबको आपको समझना चाहिए। नेक्स्ट आइए, उसके बाद निरंतरता, जब पतन हो गया तो निरंतरता, ये कौन सी बात हो गई।
यानी कंटिन्यूटी। दरअसल पतन का मतलब ये नहीं कि पूरी सभ्यता समाप्त हो गई। सभ्यता जब कोई भी विकसित सभ्यता होती है उसका पतन नहीं होता, उस, उसका डिक्लाइन होता है, यानी वो कुछ समय के लिए पतनशील हो जाती है, लेकिन फिर आगे बढ़कर वो अपना जो कंटिन्यूटी है वो पतनशील अवस्था में बना के रखती है। बाद में आपको रंगपुर, रोजदी, देसलपुर, ये सब आपको गुजरात में आपको दिखाई देंगे। तो ऐसे कई सारे जो निरंतरता है उसको भी थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। आप नेट का अगर बुक आपके पास नहीं है आप नेट को यूज़ करें। नेक्स्ट एंड लास्ट, इसकी देन, सिंधु सभ्यता का क्या कंट्रीब्यूशन है। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ कॉटन हम यूज़ करते हैं, कॉटन सबसे पहले सिंधु सभ्यता में यूज़ हुआ। हम जो देवी देवताएं हैं अभी भी कई सारे हैं, स्वास्तिक के चिन्ह, तो ये सब town planning very important, town planning आज भी हम लोग उससे सीख ले सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं सिंधु सभ्यता की देन। ये इसके साथ साथ तीन सब टॉपिक हम आपको दे रहे हैं, नदी, उत्खननकर्ता और वर्ष, यानी कि अलग-अलग के ये जो उत्खनन करता है, नदियों कौन किस नदी के किनारे है और किस वर्ष में इसकी खोज हुई, इसे आपको करना है। विदेशी व्यापार की वस्तुएं क्या थीं, कहाँ से सोना आता था, कहाँ से चांदी आता था, कहाँ से लाजवर्त मनी, लैपिस लेजुली, सेमी प्रेशियस स्टोन, ये कहाँ से बदख्शां से आता था। तो आपको इस तरह से समझना है। और किस स्थल से क्या मिला, बहुत इंपॉर्टेंट, कौन सा कहाँ पर चालाक लोमड़ी दिख गई, कहाँ से धान की भूसी, कहाँ से युगल शवादान, कहाँ से कुत्ता का मालिक के साथ शव मिलता है, इस तरह का आपको समझना है। लिपस्टिक के यानी वैनिटी बॉक्स, जो श्रृंगार बॉक्स जिसे महिलाएं कहते हैं रखती हैं, तो ये सब कहाँ से मिला इसे आपको समझना है। तो यही कुल मिलाकर सिंधु सभ्यता का शॉर्ट में ब्रीफ में है। आप इसी तरह से पढ़ें, समझ में आ जाएगा, उम्मीद है। याद रखें बड़ा टॉपिक है, इससे जो प्रश्न आएंगे कल थर्टी क्वेश्चंस भी चैलेंजिंग होंगे। यहीं पर आपसे विदा लेंगे, संवाद में अगले टॉपिक के लिए फिर से हाजिर होंगे। Take care.